क्या solar panel के साथ हमें solar inverter लगाना कंपलसरी है? इस सवाल का जवाब हम आपको इस video में देने वाले हैं। अगर आपके पास ऑलरेडी कोई inverter बैटरी है और आप solar panel परचेज़ किए हैं तो क्या आपको solar inverter लगाना ज़रूरी है? ये सवाल का जवाब हम आपको इस video में देने वाले हैं। अगर आप इस video को पूरा देखते हो तो आपके हज़ारों रुपए बर्बाद होने से बच जाएंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए इस video को हम शुरू करते हैं और आपको बताते हैं। तो प्लीज़ video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। देखिए दोस्तों, solar के साथ solar बैटरी लगाना और नहीं लगाना ये दो चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है। मैं आपको कहना चाहूँगा कि अगर आप solar बैटरी और inverter तीनों एक साथ आप परचेस करते हो तब उस solar के साथ साथ आपको solar बैटरी भी परचेस करना चाहिए और inverter जो है solar inverter ही आपको परचेस करना चाहिए। लेकिन दोस्तों, अगर आपके पास ऑलरेडी inverter है, ऑलरेडी आपके पास बैटरी भी है और inverter जो है आपका normal inverter है, कोई solar inverter नहीं है और आपने डिसाइड किया हुआ है solar panel लगाने का, तो क्या solar panel लगा करके हमारी बैटरी को चार्ज किया जा सकता है कि नहीं? तो बिल्कुल आपका बैटरी को चार्ज किया जा सकता है। बस उसके लिए एक कंडीशन है, आपको अपने solar panel के साथ एक कंट्रोलर भी परचेस करना पड़ेगा। अब कंट्रोलर कौन सा परचेस करना पड़ेगा आइए बताते हैं। देखिए, कंट्रोलर ये डिपेंड करता है कि आपका solar panel की साइज क्या है, solar panel कितना करंट बना रहा है। अगर आपका solar panel की क्षमता है 8 एम्पियर करंट बनाने की तो 10 एम्पियर का खरीदिए। अगर solar panel की क्षमता है 15 एम्पियर करंट बनाने की तो 20 एम्पियर का आपको कंट्रोलर जो है परचेस करना है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर होता क्या है, जब भी हम solar panel परचेस करने जाते हैं और अपने दुकानदार और दुकानदार को ये बात बताते हैं कि हमारे पास नॉर्मल नॉर्मल inverter है, तो वो आपको solar inverter ही रिकमेंड करेगा। वो ऐसा इसलिए करता है क्योंकि solar inverter की जो प्राइस है लगभग आठ दस हज़ार रुपये का आपको पकड़ा देगा solar inverter. उसको तो बस बेचने से मतलब रहता है। आपको दस हज़ार रुपये का अगर वो बेचता है inverter तो एक हज़ार रुपये तो उसको आराम से मिल ही गया। तो वो आपके फ़ायदे के बारे में नहीं सोच रहा है, वो खुद के फ़ायदे के बारे में सोच रहा है और आपको झूठ पर झूठ बोलेगा। वो आपको ये भी कहेगा कि आप कंट्रोलर मत लीजिए, कंट्रोलर करंट लॉस करेगा या फिर बैटरी को ज़्यादा चार्ज नहीं करेगा या फिर बैटरी ठीक से चार्ज नहीं होने देगा, तो वगैरह वगैरह बहुत सारी बातें जो है वो बताएगा दुकानदार। लेकिन उसके दिमाग पे लेकिन उसके दिमाग से नहीं चलना है। अगर आप इस video को देख रहे हो तो इस video में मैं आपको डायरेक्टली कहना चाहूँगा, अगर आपके पास कोई normal inverter है, नॉर्मल कोई बैटरी भी है, अभी दोस्तों आपको कोई solar inverter परचेस करने की जरूरत नहीं है। आप सिर्फ solar panel परचेस करके लाइए और पी डब्ल्यू एम टेक्नोलॉजी का एम एस सी स्मार्ट का एक solar चार्ज कंट्रोलर परचेस कीजिए। वो एम्पियर के अनुसार आपको परचेस करना है और solar का कनेक्शन अपने कंट्रोलर के साथ कीजिए और कंट्रोलर का कनेक्शन अपने बैटरी के साथ कीजिए। आपका inverter और आपका बैटरी एकदम परफेक्ट वर्क करेगा, solar में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, सब कुछ एकदम परफेक्ट वर्क करेगा। Solar यूपीएस, solar inverter जो होता है सेम हमारा normal inverter जैसा ही काम करता है, बस उसके अंदर कुछ एडवांस फीचर्स दे दिए जाते हैं, जैसे कि उस पर डिस्प्ले दे दिया जाता है जिस पे बताता है कि solar की बैटरी अभी कितना चार्ज है, solar से करंट कितना आ रहा है, ये सब कुछ बताते रहता है। लेकिन अगर आप कंट्रोलर भी परचेस करोगे तो कंट्रोलर भी बताएगा कि आपका बैटरी कितना चार्ज हो रहा है, आपका बैटरी कितना चार्ज है, कंट्रोल की solar से कितना करंट मिल रहा है, ये सब आपका solar चार्ज कंट्रोलर भी बताता है। Solar inverter के अंदर एक कंट्रोलर भी लगाया गया होता है। बाकी दोस्तों दोनों में कुछ ज़्यादा का फ़र्क नहीं होता है solar inverter और normal inverter में। फिर तो फिलहाल एंड में आपको यही कहूँगा कि कोई भी आपको solar inverter परचेस करने की ज़रूरत नहीं है अगर आपके पास ऑलरेडी किसी भी तरह का inverter है तो। उम्मीद करते हैं इस video में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।